वेलकम टू मैठ्स लेमा इस वीडियो में हम लोग एरियाज निकालना सीखते हैं सबसे पहला है रेक्टेंगल रेक्टेंगल का एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है लेंथ इन्टू ब्रेथ लेंथ गीवन है सिधीटि इसी मीटर डेट की एक तेन मीटर क्यांटका मल्टिप्लाइब करोगे तो एडिया और ऊजाएगा तू हंडेड और युनित हो जाएगा मीटर स्कॉइल थेक हैं सक्याइड हैं स्क्वाइर अस्कॉइरा का एरिया निकालने का फोर्मूला होता है साइड इंटु साइड साइड इवन ए 10 मीटर तो आप कर दीजिए 10 मीटर इंटु 10 मीटर सो इट विल कम हंड्रेड यूनिट विल भी मीटर स्क्वाइर थार्ड इस ट्रेंगल ट्रेंगल का एरिया होता है हाफ इंटु बेस इंटु हाइट हाइट को बहुत जगा अल्टिटूड भी कहा जाता है आप कर दीजिए हाफ इंटु बेस आपका है 50 मीटर और हाइट है आपका 5 मीटर से किन्सल हो जाएगा 25 फाइप रेस हो जाएगा 25 टमसी 25 25 तो आपका एंसर हो जाएगा 125 मीटर स्क्वाइर ठीक है सर्कल सर्कल का एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है पाइड और स्कॉएर पाइड का वेलू होता है 3.14 और रेडियच का स्कँवाइड रेडियस क्या दिया हुआ है 5 cm x 5 cm जब आप कंट करोगे आपका अपर एडिया जाएगा सेभा 10 पोंसब्ए एड फॉर यूनिट हो जाएगा इन्टू साइड इन्टू साहईड हाँ से रूट तरी का वैलू बाइब सेबं थ्री टू होता हैं बाइफॉर इंटू साइट ट्रिण मीटर है आप कर देजी टेन मीटर और इंटू गरें जब आप इसको सिंपिलिफाइए करोंगे तू से काटोंगे 5 जा आप कर देजें टू से 5 और यह तू से इफ तो आपका आजाएगा 25 इंटू 1.732 मीटर स्क्वाइर ठीक है आप मुल्टिप्लाइ करोगे तो आपका इंसर आजाएगा 43.3 मीटर स्क्वाइर ठीक है लास्ट है सेमी सर्कल ठीक है सेमी सर्कल सेमी सर्कल एम होता है एरिया और उसका हाफ क्योंकि सेमी है तो इसका हम लोग सर्कल का एरिया का हाफ कर देते हैं तो पाय आर स्कॉाइर बाई टू हो जाएगा पाई का वेल्डू आप उट अप कर दीजे 3.14, रेडियस से आपका 5 cm और ये भी आपका 5 cm दो बार हो जाएगा, और डिवाइड कर दीजे आप 2 से, जब आप सिंपिलिफाइ करोगे तो इसका इंसर आजाएगा आपका 39.25 cm2, इसी तरीके से कोई भी जोमेट्रिकल फीगर अगर हमें दिया जाएगा तो हम उसका इलिया निकाल सकते हैं, थैंक यू सो मच, पिलिज सेर विट यूर फ्रेंड्स, गुड़ डे,